हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप लोग? This side is Adnan Khan and you are watching Smart Movies Walk channel. आज का जो हमारा टॉपिक है वो थोड़ा सा हमारे कंटेंट से हटकर है, लेकिन बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग और इम्पोर्टेंट है। तो गाइस आज हम बात करेंगे व्हाट्सएप के नए privacy पॉलिसीज़ अपडेट्स के बारे में। आजकल हर जगह इसके बारे में बातें हो रही हैं, चाहे वो फेसबुक हो, इंस्टा हो, न्यूज़ चैनल हो, हर जगह इसके बारे में बातें की जा रही हैं। तो आइए डिटेल में जानते हैं न्यू व्हाट्सएप पॉलिसीज़ अपडेट्स के बारे में, इससे आपको क्या फ़र्क पड़ेगा और आपके लिए ये सही भी हैं या नहीं। तो आप सभी लोगों को मोबाइल पर इस न्यू WhatsApp privacy पॉलिसीज़ का नोटिफिकेशन आया होगा, जिसमें नीचे एक एग्री का बटन दिया हुआ है, लेकिन आप डिसएग्री अगर इसको करना चाहो तो आप नहीं कर सकते, क्योंकि वहाँ पर डिसएग्री का कोई भी बटन नहीं है। तो हम में से न जाने कितने लोग इस privacy पॉलिसीज़ के नोटिफिकेशन को एक्सेप्ट कर चुके हैं बिना पढ़े और बिना जाने। और आमतौर पर जो हम एप्लीकेशन अपने मोबाइल पर इंस्टॉल करते हैं उसके टर्म्स एंड कंडीशन बिना पढ़े हम एक्सेप्ट कर लेते हैं। पूरे व्हाट्सएप के न्यू अपडेट में सात से आठ पॉइंट हैं जिनको आपको सही तरीके से समझना और इनको जानना बहुत ही ज़रूरी है। अगर आप व्हाट्सएप यूज़ करते हैं तो आपका ये राइट है कि जो भी टर्म्स एंड कंडीशन व्हाट्सएप आपसे एग्री करवाता है वो क्या है, सारी डिटेल्स आपको बताएंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर दें जिससे सारी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो बात करते हैं कि व्हाट्सएप का सर्वर जो होता है वो किस तरह काम करता है। आमतौर पर व्हाट्सएप पर जो भी वीडियोस, फोटोज़, मैसेजेस हम अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करते हैं, अगर हमारा फ्रेंड्स उसको सीन कर लेता है तो वो हैंड टू हैंड डिलीट हो जाते हैं। अगर हमारा फ्रेंड्स उसको सीन नहीं करता है तो वो थर्टी डेज तक व्हाट्सएप के सर्वर पर स्टोर रहते हैं। इस तरह व्हाट्सएप के मैसेजेस वर्क करते हैं और ये एंड टू एंड एनक्रिप्टेड होते हैं। इसका मतलब बीच में से आपके मैसेज कोई भी पढ़ नहीं सकता। जब आप व्हाट्सएप की एप्लीकेशन अपने मोबाइल में इंस्टॉल करते हैं तो व्हाट्सएप आपसे क्या-क्या इन्फॉर्मेशन लेता है। तो सबसे पहला जो पॉइंट निकल के आता है वो है डिवाइस एंड कनेक्शन इंफॉर्मेशन। इस पॉइंट में व्हाट्सएप आपसे डिवाइस की और कनेक्शन की सारी इंफॉर्मेशन लेता है, जैसे कि आप कौन सा मोबाइल यूज़ करते हैं, आपके मोबाइल की बैटरी लेवल क्या है, आप कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम यूज़ करते हैं, आप कौन सा नेटवर्क यूज़ करते हैं, आप जो कुछ भी ब्राउज़ करते हैं वो सारी इंफॉर्मेशन व्हाट्सएप आपसे लेता है। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट निकल के आता है लोकेशन इंफॉर्मेशन। अगर आप किसी से भी अपनी live location, current location share करते हैं तो व्हाट्सएप आपकी वो भी स्टोर करता है। और अगर आप शेयर भी नहीं करते हैं किसी से लोकेशन तो भी व्हाट्सएप आपसे आपका आईपी एड्रेस लेता है, जिसकी मदद से आपकी लोकेशन पता लगती है। वैसे आप सभी लोगों को पता होगा कि व्हाट्सएप एक फेसबुक की कंपनी है और फेसबुक की इमेज privacy के मामले में कुछ ज़्यादा खास है नहीं।
तो व्हाट्सअप फेसबुक से भी बहुत सारी इंफॉर्मेशन शेयर करता है, जैसे कि account registration, phone number, business information, service information, ये सारी की सारी डिटेल व्हाट्सअप फेसबुक से शेयर करता है। इवन फेसबुक पर आपका अकाउंट हो या ना हो, फिर भी व्हाट्सअप आपकी सारी की सारी इंफॉर्मेशन फेसबुक से शेयर करता है। तो नेक्स्ट पॉइंट आता है no third party banners ad. तो व्हाट्सअप किसी भी तरह के एड्स आपके अकाउंट्स पर नहीं दिखाता, लेकिन व्हाट्सअप ने यहाँ पर क्लियर कर दिया है कि अगर इन फ्यूचर वो एड्स अगर दिखाना चाहेंगे तो वो व्हाट्सअप को अपडेट करके आपको इन्फॉर्म कर देंगे। तो आगे आप रेडी रहिए कि व्हाट्सअप में इन फ्यूचर एड्स भी आ सकते हैं। आजकल व्हाट्सअप 12 से 13 साल के बच्चे भी यूज़ करते हैं, but legally it's not allowed. WhatsApp ने क्लियरली अपने टर्म्स एंड कंडीशन में कहा है कि 16 साल से ऊपर के लोग ही व्हाट्सअप को यूज़ कर सकते हैं। अगर आपकी एज 16 साल से कम है तो आप व्हाट्सअप बिल्कुल यूज़ नहीं कर सकते। फाइनली ये जो लास्ट का पॉइंट है ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसको बहुत ही ज़्यादा ध्यान से सुनिएगा। अगर आप व्हाट्सअप पर उल्टी सीधी चीज़ें करते हैं, गलत मैसेजेस करते हैं या एंटी नेशनल मैसेजेस फॉरवर्ड करते हैं तो व्हाट्सअप आपको बिना किसी नोटिफिकेशन दिए बैन कर सकता है और आप इसके अगेंस्ट में कुछ भी नहीं कर सकते। This is the all privacy policy जो आप लोग अभी एक्सेप्ट कर रहे हैं। और अगर आप एक्सेप्ट नहीं भी करते हैं तो व्हाट्सएप आपको 8 फरवरी तक का टाइम देता है। अगर 8 फरवरी तक आपने ये प्राइवेसी पॉलिसीज़ एक्सेप्ट नहीं करी तो व्हाट्सएप आपके अकाउंट को ऑटोमेटिकली डिलीट कर देगा। तो दोस्तों, आपके पास दूसरा कोई ऑप्शन है ही नहीं। अगर आप व्हाट्सएप यूज़ करना चाहते हैं तो आपको ये प्राइवेसी पॉलिसीज़ एक्सेप्ट करनी होंगी, दूसरा कोई और रास्ता आपके पास है ही नहीं। तो फ्रेंड्स, ये थी सारी detail WhatsApp privacy policies update की। अगर मेरी वीडियो आपको ज़रा भी पसंद आई तो कमेंट सेक्शन में नीचे लिखकर ज़रूर बताएँ। मैं हूं Adnan Khan, आप देख रहे हैं Smart Movies Walk चैनल। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप वॉचिंग।